Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ बहुत ही सॉफ्ट, स्पॉन्जी और टेस्टी Aloo chop. तो चलिए इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन का घोल बनाते हैं। ये करीब 250 ग्राम हमने बेसन लिया है, उसमें मैंने आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाला, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। अब आधा छोटा चम्मच टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डालना है और one fourth spoon baking soda. अब पानी डालकर इसका गाढ़ा सा घोल बनाना है। पानी ध्यान से डालें, घोल पतला नहीं हो, नहीं तो Aloo chop अच्छे नहीं बनेंगे। ये देखिए मैंने गाढ़ा सा घोल तैयार कर लिया। अब चार बड़े आलूओं को हमने उबाल कर छील कर इसे अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब दो छोटा चम्मच हमने सरसों का तेल गरम किया है, इसमें मैं आधा बड़ा चम्मच कच्चा बादाम को फ्राई करूँगी। आप चाहें तो फ्राई किया हुआ बादाम भी ले सकते हैं। ये देखिए बादाम को हमने अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। अब इसी ऑयल में मैंने वन फोर्थ स्पून ज़ीरा डाला है, आधा इंच के जितना क्रश किया हुआ अदरक और छः सात हरी मिर्च। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दें ऑयल के साथ। वन फोर्थ स्पून लाल मिर्च पाउडर और वन फोर्थ हमने हल्दी पाउडर डाला। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा रखना चाहें, ज़्यादा या कम। एक टमाटर को हमने चॉप्ड कर लिया था, उसे भी डाल दिया है। अब टमाटर के सॉफ्ट होने तक मैं मसालों को भूनूँगी। ये देखिए टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं, इसे स्पून से हल्का हल्का क्रश कर दें ताकि ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब ये मैश्ड किया हुआ आलू इसमें डाल देना है। साथ ही इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग आधा छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ और जो बादाम हमने फ्राई करके रखा है उसे भी इसमें डाल देना है। ये मैंने बादाम को भी डाल दिया। अब एक दो मिनट अच्छी तरह से आलूओं को फ्राई कर लें। ये देखिए आलू अच्छी तरह से भुन गए हैं। अब इसे ठंडा कर लें। अब आलूओं को मैं बराबर बराबर हिस्से में डिवाइड कर लूँगी ताकि चॉप बनाने में आसानी हो। आप चाहें तो इसे फ्लैट टिक्किया की शेप में भी बना सकते हैं। मैं इसे ऐसे ही बना लेती हूँ। ये देखिए मैंने इसे बराबर हिस्से में डिवाइड कर लिया है। अब ऑयल को हमने गरम कर लिया है। ये देखिए ऑयल गरम हो गए हैं। अब बेसन को एक बार फिर से मैंने मिक्स कर लिया। अब आलू को उठाना है, अंगूठे से हल्का सा फ्लैट करना है और बेसन में डीप करके तेल में डालते जाना है। मुझे हाथों से कंफर्ट लगता है। ये देखिए अंगूठे से मैंने इसे फ्लैट किया और बेसन में डीप करके डाल दिया। मैं हाथों से बनाती हूँ, आप चाहें तो स्पून से भी इसे बना सकती हैं।
एक से डेढ़ मिनट में ये अच्छी तरह से एक तरफ से फ्राई हो जाते हैं। अब इसे मैंने पलट दिया है। ये देखिए दोनों तरफ से ये कितनी अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। अब मैं इसे निकाल रही हूँ। आँच को बहुत तेज़ नहीं रखना है, मीडियम रखना है। इसी तरह से मैं सभी Aloo chop को फ्राई करूँगी। बस इसे उठाना, अंगूठे से थोड़ा फ्लैट करें और बेसन में लपेट के ऑयल में डालते जाना है। इस बरसात के मौसम में इस तरह की रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। एक बार आप हमारी तरह से Aloo chop ज़रूर बनाएं और हमारी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.